सरकार ने दावा किया डॉक्टर लव अगरवाल जो कह रहे थे डॉक्टर अर्विन कुमार की आर्टी पीसिया टेस्ट में ये निकल रहा है तो इसलिए टेस्टिंग बहुत आवश्यक है कि तेजी से टेस्टिंग होती रहे और इसलिए जो कोविड इंपक्टिड देशों से लोग आ रहे हैं उनकी टेस्टिंग मैंडेटरी कर रहे है एरपोर्ट्स पर क्या यही सबसे उचित कदम है इस समय ये उचित कदम बिलकुल है लेकिन जरुवत इसकी है कि इस कदम को बहुत ज्यादा सकती से इंप्लिमेंट किया जाए और कोई भी व्यक्ति देखिए हमें कुछ प्रैक्टिकल आस्पेक्ट्स देखने होंगे आप सब आप में सब जानते हैं कि कभी कभी एरपोर्ट्स पर लोग कुछ न कुछ तरीके अक्तियार करके इसको बाइपास कर लेते हैं तो यह है एक ऐसी मतलब सीरियस थिती है कि अगर एक दो व्यक्ति ने भी किसी तर कैसे रोप नहीं सकते तो मेरा तो मानना है कि फ्लाइट्स पर रेस्टिक्शन सबसे तरीका है लेकिन उसके अपने नुकसान हैं अपनी प्रॉब्लम्स हैं तो जब तक हम वो करने का फैसला ना ले क्योंकि वो फैसला सरकार को बहुत सारी चीजें देख करके लेना होगा उ एरपोर्ट से बिना अपने सर्वेलेंस के बिना आटी पीसियार टेस्टिंग के निकल ना जाए और अगर उसका आपका ये मत है कि फ्लाइटों को अभी रोग देना चाहिए क्योंकि इस पर भी थोड़ी सी राजनीती हो रही है कुछ लोग कह रहे है कि फ्लाइट को क्यों नहीं रोक लिए सरकार जो सेकंड वेव में हमने देखा हम ऐसी स्थिती में क्यों जाये दुबारा एक क्या वैसी स्थिती आने का अंदेशा है डर है और दूसरा क्या फिलहाल जैसे कुछ देशों ने फ्लाइट श्रोग दिये जापार ने पूरी तरह से फ्लाइट रोग क्या हमें भी ऐसा करने के आवश्यक्ता है देखिए मुझे सेकंड वेव की इतनी कठोर यादे हैं कि मैं किसी भी क्यमत पर अपने को या देश को उस तरह की एक दूसरी या तीसरी वेव से पास होते हुए हर्गिज नहीं देखना चाहूंगा और उसके लिए आज की तारी के लिए मैं आज कठोर कम कडम उठाने के फेवर में हूँ बजाए इसके कि आज हम थोड़ी सॉप्ट अप्रोच लें और कल जब सिती नियंतरन से बाहर होने लगे तब हमें कोई कठोर कडम फिर से अंजा मलब ना चाहते हुए भी उठाना पड़े तो मैं आज ओवर रिय या कुमार को सुना वो कह रहे हैं बेटर सेफ देन सॉरी आज ही लगा दो रिस्ट्रिक्शन लगर आवशकता है ताकि सेकंड वेव वाली स्थिती दुबारा किसी भी परिस्थिती में ना जाए जी शेशांग जी शेशांग जी आपका ओडियो हम एक बार दुबारा संपर्क सादने का प्रयास करते हैं आपका ओडियो नहीं आ रहा है लेकिन डॉक्टर पारिक आपका क्या अकलन है क्या इंटरनेशनल फ्लाइट्स पर किसी थारा का फिलहाल चाहिए या फिर आप जैसे ही फ्लाइट्स फिर खोलेंगे आप उसको डीले कर सकते हैं आपको कुछ डील तो करना ही पड़ेगा अब तक को स्वाइन नहीं आया है कि हमको इंटरनेशनल फाइट को रोकना चाहिए लेकिन एक बहुत सीधी बात है वो समझना बहुत जरूरी है सब्सक्राइब कोई पुलीश कमिशनर कड़ा रहे के प्रेस कांफरेंस देके बोलेगा कि मैंने इस साल बीस चौर को पकड़ लिये हैं वो भाई टीक है लेकिन कितने को नहीं पकड़े तो कोई नहीं जानता ना जो हम नहीं पकड़ते हैं आर्टी पीसी आर को उसके बारे हमको आंसर करना चाहिए वैक्सिन कितनी इम्म्यूनिटी दे रही है वो हमको अभी तब पूरा पता नहीं है हमको यह पता है कि अन्वैक्सिनेटेड लोगों में ज्यादा है लेकिन ट्रीचिन की इम्म्यूनिटी कितनी हम नहीं जानते हैं और इसका ट्रीटमेंट क्या लेकिन ये जो सरकार ने आदेश दिया है इस समय शशांग जोशी जी अगर मेरी आवाज आप तक आ रही है कि जो यात्री है उनका compulsory RT-PCR टेस्ट होगा हर सैंपल जो positive होगा genome sequencing के लिए जाएगा seven day home quarantine एर्थ डे फिर टेस्ट अगर negative है लेकिन 14 दिन का incubation period है इसलिए रेक्मेंट government करती है कि 14 दिन home quarantine में रहे क्या ये उचित कदम है या ये कम है ये उचित कदम है ज्यादा सक कर सकते है लेकिन जितना strict रहेंगे पहले दो मेने में उतना ज्यादा फाइदा पहरत बंच को होगा क्योंकि हम फिर वो port of entry restrict कर सकते है तो हम यही दरक्वास्ट करेंगे government of India को भी कि जितने आप inward लोग आ रहे और पूरे दुनिया को कोई कोई high risk non risk नहीं है जितने लोग आ रहे हो सब का RTP share करके सबको home quarantine करना चाहिए और 7 दिन के बाद evaluate करके preferably 14 day quarantine करना चाहिए उसे हम अपने देश को सुरक्षित रख सकते है